हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका AMKAY CLASSES में। लास्ट वीडियो में हमने history of Jammu and Kashmir complete किया, जिसमें हमने एंशिएंट, मेडिवियल एंड मॉडर्न तीनों हिस्ट्रीज़ के दो दो पार्ट्स किए और टोटल सिक्स पार्ट्स में हमने history of Jammu and Kashmir के MCQs कवर किए। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं geography of Jammu and Kashmir. Geography of Jammu and Kashmir भी हम इसी बुक, जिस इस बुक का आपको मैं नाम बता देता हूँ, अरिहंत नो योर स्टेट का लेटेस्ट एडिशन है ये। इस एडिशन में जितने भी MCQs हैं आपके general awareness with special reference to Jammu and Kashmir वाले, वो हम कवर करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है ये है geography of Jammu and Kashmir में physiography of Jammu and Kashmir या फिर physical division of Jammu and Kashmir. ठीक है, तो physiography of Jammu and Kashmir के MCQs हम दो पार्ट्स में कवर करेंगे। पहला पार्ट आज करेंगे जिसमें हम ट्वेंटी क्वेश्चंस आज करने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में इसका पार्ट नंबर सेकंड आएगा और उसमें जो रेस्ट ऑफ नाइनटीन क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। चलिए हम आज की वीडियो शुरू करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन पे सीधे मूव करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, जो हमने हिस्ट्री कंप्लीट की है उसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मैंने अपलोड कर दी है, वहां से आप डायरेक्ट पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, द के टू और Godwin Austen, the second highest peak of the world, lies in which of the following region of Jammu and Kashmir. K two जिसको गॉडविन ऑस्टिन, गॉडविन ऑस्टिन भी बोलते हैं, जो वर्ल्ड की सेकंड हाईएस्ट पीक है, ये जम्मू एंड कश्मीर के किस रीजन में पाई जाती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, greater Himalayas, upper Indus valley, Karakoram range या फिर लेसर हिमालयाज। तो यहाँ पे आंसर आपको पता होना चाहिए, the right answer is option C, Karakoram range. ठीक है, काराकोरम रेंज पे के टू गॉडविन ऑस्टिन जो वर्ल्ड की सेकंड हाईएस्ट पीक है ये लाई करती है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपके सामने है मैच द फॉलोइंग। अब यहाँ पे मैच द फॉलोइंग किस तरह से है, आपको एक तरफ क्लाइमेट दिया गया है, ठीक है, और एक तरफ आपको दिया गया है रीजन। ओके, तो यहाँ पे आपको पहचानना कि कौन सा क्लाइमेट कौन से रीजन पर पाया जाता है। ठीक है, फर्स्ट आपको ऑप्शन यहाँ पे दिख रहे होंगे, cold and desert, temperate, humid, sub tropical and option D यहाँ पे ले। वैसे ले क्लाइमेट नहीं है, शायद इन्होंने ये गलती से लिख लिया होगा। यहाँ पे आप रीजन देख सकते हो, coldest region Jammu region, Ladakh region या फिर कश्मीर वैली। अब यहाँ पे आपको पहचानना है कि आ, कौन सा जो ऑप्शन है वो आ, किस वाले आ, कौन सा क्लाइमेट किस वाले रीजन के साथ मैच करता है। ठीक है, ऑप्शंस आपको यहाँ पे नीचे दिए गए हैं, ऑप्शंस आप यहाँ पे देख सकते हो। तो सबसे पहले हम यहाँ पे मूव करते हैं ए पर। ठीक है, अगर हम ए पर चलें, कोल्ड एंड डेजर्ट। अब यहाँ पर कोल्ड एंड डेजर्ट अगर आप इन रीजन्स की बात करो तो कहाँ पे कोल्ड है और डेजर्ट टाइप भी है वो आपको सामने पता चलेगा लद्दाख में, यानी कि जो ये कोल्ड एंड डेजर्ट है यहाँ पे आएगा थ्री ऑप्शन। ठीक है, ए के साथ कौन सा मैच करेगा, ए के साथ थ्री मैच करेगा।
इसके बाद है टेम्परेट। अब यहाँ पे पूछा है, अब सिंपल ये चीज़ है, टेम्परेट कहाँ पे पाया जाता था दोस्तों? टेम्परेट अगर बात की जाए, अगर आपको टेम्परेट पे कंफ्यूजन आती है तो यहाँ पे जब आप ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल पढ़ो तो ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल वाला क्लाइमेट कहाँ पाया जाता है? जब आप सबको पता है ये जम्मू में पाया जाता है, ठीक है। और ले क्या है? ले है कोल्डेस्ट रीजन। ले क्या है? कोल्डेस्ट रीजन, यानी कि अगर वन वाला डी के साथ मैच करता है, टू वाला यहाँ पर टू वाला मैच करता है, सब ट्रॉपिकल जो जम्मू का क्लाइमेट आता है और कश्मीर वैली का क्लाइमेट कैसा है, टेम्परेट। तो यहाँ पे क्या ऑप्शन सही बनेगा? Three four two and one. तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन हमें चेक करना है? ए बी सी डी का ऑप्शन बी यहाँ पे होगा राइट आंसर, ठीक है। एक बार फिर देख लो कौन सा क्लाइमेट किस रीजन को बिलोंग करता है। कोल्ड एंड डेजर्ट बिलोंग करता है लद्दाख रीजन को, टेम्परेट बिलोंग करता है कश्मीर वैली को, ह्यूमिड यानी कि ह्यूमिड एंड सब ट्रॉपिकल ये बिलोंग करता है जम्मू रीजन को, और ले क्या है? कोल्डेस्ट रीजन है, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पे अब क्या है, सीजन्स आपको दिए गए हैं और यहाँ पे इनके लोकल टर्म्स हैं। ये अगर आपको याद होगा climate of Jammu and Kashmir में जब किस पर्टिकुलर रीजन को लोकल लैंग्वेज में क्या बोला जाता है, किस पर्टिकुलर सीजन को लोकल लैंग्वेज में क्या बोला जाता है, ये सब आपको पता होना चाहिए। बिल्कुल सेम जैसे पहले था, यहाँ पे आपको सीजन्स दिए गए हैं, यहाँ पे आपको लोकल टर्म्स जिन लोकल लैंग्वेज में उसको क्या बोला जाता है वो दिया गया है, और यहाँ पे नीचे आपको वो ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है। अब सबसे पहले हम देखते हैं ice cold. Ice cold season को लोकल टर्म में क्या बोला जाता है, काफ़ी लोगों को पता होगा, इसको बोला जाता है शिशुर, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा थ्री। समर को क्या बोला जाता है? समर को याद करो, समर को बोला जाता है रेत कोल, ठीक है। रेड कोल ऑप्शन ए यहाँ पे बी के साथ आ जाएगा वन। ऑटम को क्या बोला जाता है? ऑटम को बोला जाता है हरूर, यहाँ पे आ जाएगा टू। एंड रेनी, रेनी को बोलते हैं वहरात, ठीक है, ऑप्शन फोर। तो थ्री वन टू फोर यहाँ पे होगा राइट आंसर। वैसे ये क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, जिन्होंने डायरेक्टली इनके लोकल टर्म्स पढ़े होंगे आपको इसमें कोई ऐसे क्वेश्चंस में कभी प्रॉब्लम नहीं आएंगी, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस के आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं क्योंकि थोड़ा ऐसे कंफ्यूजिंग टाइप का लोग कंफ्यूज हो जाते हैं ऐसे क्वेश्चंस में, तभी ऐसे टाइप के क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे थ्री वन टू फोर होगा राइट आंसर। हमें चेक करना है कि three one two four option A यहाँ पे होगा राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number fourth. The Nubra, Khardungla and Changla pass lies in which of the following mountain ranges. ये डिफरेंट पासिस यहाँ पे आपको बोले गए हैं, नुब्रा, खरदुंगला एंड चांगला। ये पास कौन से माउंटेन रेंजेस पर लाई करते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, ननकुन, काराकोरम, वर्जिल या फिर अमरनाथ। सबको इसका आंसर आना चाहिए। ऑप्शन बी काराकोरम यहाँ पर होगा राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं, question number fifth.
Between the Pir Panjal and the western end of Great Himalayan ranges lies a deep asymmetrical basin called. एक और सिंपल क्वेश्चन आप पूछा जा रहा है, पीर पंजाल रेंजेस और जो वेस्टर्न एंड है ग्रेटर हिमालय का, इसके बीच में एक बेसिन लाई करता है, एसिमेट्रिकल बेसिन लाई करता है, इसको क्या बोला जाता है? सबको इसका आंसर पता होना चाहिए, इसको बोला जाता है कश्मीर वैली। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे होगा राइट आंसर। ये हम पढ़ भी चुके हैं और काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था ये। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे हम मूव करते हैं। Question number six, the Sheshnag mountain spreads in the Amarnath mountain range is called Sheshnag because. जो शेषनाग माउंटेन है, जो अमरनाथ माउंटेन रेंजेस पर पूरा स्प्रेड है, इसको शेषनाग आखिर क्यों बोला जाता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शंस आपके सामने है। Describes in the epic literature, the mountain is full of snakes, its peak resembles the head of seven snakes, या फिर नन ऑफ द अबव। तो सिंपल इसका आंसर ये है, शेषनाग क्यों उस माउंटेन को शेषनाग बोला जाता है, क्योंकि जो इसकी पीक है वो किसको रिजेंबल करती है, वो रिजेंबल करती है हेड ऑफ सेवन स्नेक्स, जिनको शेषनाग बोला जाता था। ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर होगा right answer, its peak resembles the head of seven snakes. Question number seventh है, which of the following pass lies in the Pir Panjal range of mountains. इनमें से कौन से पास लाई करते हैं कहाँ पर? पीर पंजाल रेंज माउंटेन्स, जो पीर पंजाल रेंज है माउंटेन्स की, वहाँ पर लाई करते हैं। इनमें से कौन से पास? ऑप्शंस आपके सामने हैं, Baramulla pass, Hajipur pass, both A and B, या फिर जवाहर टनल। तो यहाँ पे जवाहर टनल तो नहीं है, ऑप्शन डी तो डायरेक्टली बाहर होता है। ठीक है, यहाँ पे बारामूला पास भी लाई करता है पीर पंजाल रेंज पर, इसी के साथ हाजीपुर पास भी। तो ऑप्शन सी यहाँ पर होगा right answer, both A and B. ठीक है, both A and B is the right answer. Next question पे हम मूव करते हैं, question number eight. Soyamji is situated in North Machipura and the other Kharewa lies in Pahalgam are names of. ये जो यहाँ पे अभी डिफरेंट नेम्स लिए गए, एक सोयाम जी जो कहाँ पे सिचुएटेड है नॉर्थ मच्छीपुरा में, इसी के साथ खरेवा जो पहलगाम में लाई करता है, ये किसके नेम्स हैं? ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने है, माउंटेन रेंजेस के, माउंटेन पास के, वोल्केनिक पीक्स के, या फिर नन ऑफ द अबव। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ ये नाम है वोल्केनिक, ठीक है, वोल्केनिक पीक्स के, ऑप्शन सी यहाँ पर होगा राइट आंसर। वोल्केनिक पीक्स के नाम है ये, नाम याद रखिएगा। Question number ninth, which of the following peak is also called by the poetic name of Diamir. ये क्वेश्चन भी हमने पढ़ा हुआ है। ठीक है, इनमें से कौन सी पीक को पोइटिक नेम किसका दियामीर के नाम से भी जाना जाता है? कौन सी पीक को दियामीर के नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन आपके सामने है के टू या फिर नंदा देवी, नंगा पर्वत या फिर अमरनाथ पीक। राइट आंसर यहाँ पर है बिल्कुल सिंपल, नंगा पर्वत। ऑप्शन सी यहाँ पे होगा राइट आंसर। ठीक है, इसको दियामीर के नाम से भी जाना जाता है, इसका पोइटिक नेम दियामीर भी है। क्वेश्चन नंबर टेंथ आपके सामने, जैसे पहले क्वेश्चन थे वैसे ही एक और क्वेश्चन पूछ लिया गया यहाँ पर। डिफरेंट पास के नाम पे नाम है खरदुंगला, बनिहाल है, जोजिला है, नुब्रा है एंड लिस्ट टू में रेंजेस के नाम है काराकोरम, ज़ंस्कार, पीर पंजाल एंड लद्दाख। अब आपको पहचानना है कौन सा पास कहाँ पे लाई करता है। सबसे पहले खरदुंगला की बात करें तो खरदुंगला आपको पता ही है लद्दाख रेंजेस पे लाई करता है। बनिहाल कहाँ पे है? पीर पंजाल में, ठीक है। जोजिला ये आपको पता है ज़ंस्कार में, और नुब्रा अभी हमने ऊपर पढ़ा काराकोरम रेंजेस पे ये लाई करता है। तो यहाँ पे कौन सा राइट आंसर होगा? Three four two and one. तो यहाँ पे हम नीचे कोर्स में देखते हैं कौन सा ऑप्शन, सॉरी यहाँ पे होगा four three two and one, ठीक है, फोर थ्री टू एंड वन इस तरह से यहाँ पे लाई करेगा और ऑप्शन ए यहाँ पर होगा right answer, four three two and one. Okay, next question पे मूव करते हैं। Question number eleven, eleven which mountain range is famous as the roof of the world? किस माउंटेन रेंज को रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी बोला जाता है? एक और सिंपल क्वेश्चन है, ऑप्शन सी यहाँ पे होगा राइट आंसर, काराकोरम रेंज को रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी बोला जाता है। Question number twelve, Nula Nagar flows down into which lake? अभी नूला नगर ये कौन सी लेक में गिरती है, flows down into which lake, किस लेक में गिरती है? ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं, वुलर लेक, डल लेक, अंचार लेक या फिर हरवान लेक। ठीक है, राइट आंसर इज आप सबने पढ़ा भी हुआ होगा वुलर लेक, ऑप्शन ए यहाँ पर होगा right answer. Question number thirteenth, consider the following statements. यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स आपको यहाँ पे दी गई हुई है। Karakoram and Kunlun mountain range lies to the north and northeast of the state and separate the state from Russia, Turkestan and Tibet. One can reach Tibet from Ladakh via Changla Pass and Khardungla Pass. Nanga Parbat also lies in the Karakoram range. And Zanskar mountain separates, um, Zanskar mountain range separates Indus Valley from the valley of uh, Kashmir. ठीक है, यहाँ पे अब आपको पहचाना है कि कौन सी, which of the following state given statements above are true, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट्स ट्रू हैं। तो यहाँ पर अगर हम डिफरेंट स्टेटमेंट्स को अगर देखें, Karakoram and Kunlun mountain range जो है ये कहाँ पे लाई करता है? North and north east of the state and separate, मतलब ये कहाँ पे लाई करता है? ये नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट पे, ठीक है, नॉर्थ पे हमारे काराकोरम लाई करता है एंड नॉर्थ ईस्ट पे कुनलुन माउंटेन रेंज लाई करती है, बिल्कुल सही बात है। ये सेपरेट किसको करता है? रशिया, हमारी स्टेट को separate the state from Russia से, तुर्किस्तान से और तिब्बत से। फर्स्ट लाइन बिल्कुल सही है यहाँ पर, ठीक है। सेकंड लाइन देखिए, one can reach Tibet by from Ladakh by Changla pass and Khardungla pass, Khardungla pass, ठीक है, ये लाइन भी बिल्कुल सही है कि अगर किसी को तिब्बत जाना हो लद्दाख से तो यहाँ पे दो पासेस है जिसके थ्रू वो वहाँ पहुँच सकता है, Changla pass and Khardungla pass.
थर्ड लाइन है Nanga Parbat also lies in the Karakoram range. Nanga Parbat Karakoram range पर लाई करता है, तो ये लाइन आपको पता होगा बिल्कुल गलत है, ये नंगा पर्वत काराकोरम रेंज पर लाई नहीं करता है। Fourth line is Zanskar mountain range separates Indus valley from the valley of Kashmir. बिल्कुल सही बात है, ये जो ज़ंस्कार माउंटेन रेंज है ये किसको सेपरेट करता है, जो कश्मीर की वैली है, ठीक है, और इंडस वैली, इनको सेपरेट करता है ज़ंस्कार माउंटेन रेंज। तो पहली, दूसरी और चौथी स्टेटमेंट बिल्कुल सही होगी। तो यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन बी यहाँ पर होगा राइट आंसर, ठीक है, first, second and fourth statement are right. Next question है question number fourteen, which of the following mountain ranges separate the state of Jammu and Kashmir from Russian Turkestan and Tibet. अभी हमने ये क्वेश्चन ऊपर पढ़ा। The right answer here is option C, Karakoram and Kunlun range, ठीक है। यहाँ पे कौन सी माउंटेन रेंज है जहाँ जो सेपरेट करती है जम्मू कश्मीर को रशियन तुर्किस्तान, रशिया, तुर्किस्तान और तिब्बत से? Karakoram and Kunlun. Question number fifteen पे मूव करते हैं। Question number fifteen, consider the following statements. अब फिर से आपको स्टेटमेंट्स दी गई है यहाँ पर, ये दो स्टेटमेंट्स हैं एंड आपको पहचाना इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट है the outer plain of Jammu and Kashmir is locally known as Andharwah और वाजवत। बिल्कुल सही बात है, फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अगर आपने पढ़ा हुआ होगा physical division of Jammu and Kashmir, जब हम आउटर प्लेन जम्मू रीजन के बारे में पढ़ते हैं तो उसको अंदरवा और बाजवत भी बोला जाता है। The plain is traverse by numerous hill torrents locally known as khats. वो प्लेन जिसमें काफ़ी हिल टॉरेंट्स पाए जाते हैं, यानी हिल टॉरेंट्स को खट्स आपको पता होगा, हमने ये भी पढ़ा, खट्स भी बोला जाता है। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट है। तो कौन सा आंसर राइट होगा? ऑप्शन सी यहाँ पर होगा right answer, both one and two, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर, बिल्कुल सिंपल था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे मूव करते हैं हम, मैच द फॉलोइंग. यहाँ पे दो लिस्ट, लिस्ट दी गई हैं, foot hills, greater Himalayas, upper Indus valley and Karakoram range. वैसे इस तरह के क्वेश्चन आने के चांसेस काफ़ी कम होते हैं, मैं आपको पहले बता दूं, ऐसे क्वेश्चंस की जिसमें पर्टिकुलरली आपसे पूछा गया हो कि कितनी हाइट है, आपको सिर्फ यहाँ पे अप्रॉक्स आइडिया होना चाहिए कि किसकी अप्रॉक्सीमेट हाइट जो है वो कितनी है, कितना फीट ऊपर है, ठीक है, बस इतना ही आपको पता होना चाहिए। लिस्ट आपके सामने है, यहाँ पर दोनों कोर्स आपको नीचे गिवन है। यहाँ पे अगर देखा जाए फुट हिल्स की बात की जाए तो फुट हिल्स ज़्यादा ऊंची नहीं होती, तो यहाँ पे option B, option sorry fourth two thousand two से सेवन थाउजेंड टू फीट तक ही होता है, ठीक है। अगर ऑप्शन बी की बात करें ग्रेटर हिमालयास, ग्रेटर हिमालयास कितने ऊपर है, कितने हाई रेंजेस पर है, तो ट्वेंटी थाउजेंड थर्टीन फीट पर ये इतना ऊंचा है, ठीक है। अपर इंडस वैली की बात की जाए it is eleven thousand four hundred eighty three feet. And Karakoram कितने पे लाई करती है? Karakoram twenty eight thousand two hundred and sixty four, इतनी ऊपर काराकोरम रेंज बिलोंग करती है, मतलब इतनी ऊपर है। तो यहाँ पर four three two one one होगा राइट आंसर, ऑप्शन ए यहाँ पर होगा राइट आंसर। वैसे इस तरह के क्वेश्चन आने के चांसेस काफ़ी कम है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सेवनटीन पे हम मूव करते हैं। Which of the following mountain ranges lies between Kullu to its south east and Kargil to its north west.
साउथ ईस्ट यानी कि ये वाला रीजन, ठीक है, ये ईस्ट होता है, यहाँ पे साउथ होता है। साउथ ईस्ट में लाई करता है कुल्लू एंड नॉर्थ वेस्ट यानी कि इस तरफ नॉर्थ वेस्ट में लाई करता है करगिल, ठीक है। कौन से माउंटेन रेंजेस पे ऐसा होता है, कौन से माउंटेन रेंजेस में ऐसा है कि उसके साउथ ईस्ट में आ गया कुल्लू एंड नॉर्थ वेस्ट में आ गया करगिल। तो ऑप्शंस आपके सामने यहाँ पे आप देख सकते हो। ऑप्शन ए है आपके सामने काराकोरम, जांस्कार, नुनकुन या Shivalik. Right answer here is Nunkun, option C यहाँ पे होगा right answer. Question number 18, which are following is situated between Kashmir and Ladakh border. इनमें से कौन सा कश्मीर और लद्दाख के बॉर्डर पर सिचुएटेड है? तो नाम पढ़ के आपको अभी हमने डिस्कस किया, नाम पढ़ के पता चल चुका होगा, ऑप्शन सी नुनकुन, ठीक है। Next question, which of the following pass joins Poonch and Uri sector. Poonch and Uri sector में कौन सा पास लाई करता है? ऑप्शंस बारामूला, हाजीपुर, बनिहाल या फिर नन ऑफ दीज। तो राइट आंसर इज हाजीपुर, ठीक है, Hajipur pass. Question number 20 and आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, बाकी हम नेक्स्ट क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन रहेंगे नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे। Which of the following mountain ranges spreads through Gulmarg valley. इनमें से कौन से माउंटेन रेंज स्प्रेड होते हैं, किसमें थ्रू, किससे स्प्रेड होते हैं? गुलमार्ग वैली से। ऑप्शंस बुर्जिल, पीर पंजाल, अफरवात या फिर नंगा पर्वत। राइट आंसर है अफरवात, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर होगा राइट आंसर। तो इसी के साथ हमारे आज के 20 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके नेक्स्ट क्वेश्चंस करेंगे 21 से आगे वाले एंड 39 तक शायद इसके टोटल क्वेश्चन है। नेक्स्ट 20 क्वेश्चन, नेक्स्ट 19 क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। मिलते हैं आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में ज्योग्राफी यानी कि physiography of Jammu and Kashmir के नेक्स्ट पार्ट के साथ।